बहुत सारे स्टूडेंट का सवाल था कि सर IIT JAM counselling के फर्स्ट राउंड के सीट अलॉटमेंट होने के बाद में जैसे ही IIT JAM counselling का सेकंड राउंड का सीट अलॉटमेंट हुआ तो उसमें कुछ अपग्रेडिंग नहीं हुआ। बहुत सारे आईआईटीज के प्रोग्राम तो ऐसे हैं जिनमें बिल्कुल भी अपग्रेडिंग नहीं हुआ। जो opening closing rank first round में था सेम का सेम वही सेकंड राउंड में है, और कुछ आईआईटीज़ के कुछ प्रोग्राम का हुआ लेकिन बहुत ज़्यादा जो है अपग्रेड नहीं हुआ। अभी बहुत सारे स्टूडेंट सवाल करेंगे सर थर्ड राउंड में कितना अपग्रेडिंग देखने को मिल सकता है, कितना अपग्रेडिंग होगा। आइजर नाइजर और सीसीएमएन काउंसलिंग के राउंड डिक्लेयर होने के बाद में IIT JAM counselling के थर्ड फोर्थ राउंड में क्या इफेक्ट देखने को मिल सकता है, इन तमाम सवालों पर हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं स्टूडेंट्स से। तो फ्रेंड जैसा कि आपने देखा कि सेकंड राउंड में कोई ज़्यादा अपग्रेडिंग नहीं था, उसी प्रकार थर्ड राउंड आएगा। अभी जो थर्ड राउंड आएगा उसमें भी कोई ज़्यादा आपको अपग्रेडिंग देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, आप ये अपना डाउट निकाल दीजिए कि सर थर्ड राउंड में कोई बहुत ज़्यादा अपग्रेडिंग होने वाला है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। हालांकि मैं जानता हूँ बहुत सारे बच्चे न्यू आईआईटीज़ को छोड़कर एनआईटीज़ में आ चुके हैं और अपनी एनआईटीज़ की सीट को जो है फ्रीज भी कर चुके हैं। बहुत सारे स्टूडेंट को जो है फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट हो गई है, क्योंकि जिन स्टूडेंट को न्यू आईआईटी मिलती है उनको तो अच्छे लेवल की एनआईटी हंड्रेड परसेंट मिलती है। लेकिन अभी आईआईटी जेम में, अभी IIT JAM counselling में स्टूडेंट को विड्रॉल का ऑप्शन नहीं दिया। क्या नहीं दिया? विड्रॉल का ऑप्शन। विड्रॉल का ऑप्शन क्या होता है कि जिन स्टूडेंट को मान लो फर्स्ट राउंड में या सेकंड राउंड में या थर्ड राउंड में कोई सीट अलॉट होगा, लेकिन सीट अलॉट होने के बाद में सीट अलॉट होने के बाद में अगर स्टूडेंट चाहता है कि मेरे को आईआईटी में एडमिशन नहीं लेना है, चाहे वो किस कोई भी रीज़न हो, तो उस तो स्टूडेंट्स उस सीट को छोड़ना चाहता है, उस सीट को लेफ्ट करना चाहता है, उस कंडीशन में स्टूडेंट को विड्रॉल करना होता है। क्या करना होता है? सीट को विड्रॉल करना होता है। और जैसे स्टूडेंट सीट को विड्रॉल करता है तो उसका सीट एक्सेप्टेंस फीस है वो उसको रिफंड हो जाता है। विड्रॉल का मतलब ये भी है आपकी अपने पेमेंट को विड्रॉल कर सकते हैं, जो आपने सीट एक्सेप्टेंस फीस पे की है उसको आप विड्रॉल कर सकते हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट का ये भी डाउट था कि सर हमें जो सीट एक्सेप्टेंस फीस है वो कब तक विड्रॉल कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये भी आपको मैं क्लियर कर दूं कि 25 जून से लेकर 30 जून के बीच आप अपने सीट को विड्रॉल कर सकते हैं। जैसे अभी कल आपका राउंड आ जाएगा IIT JAM counselling के थर्ड राउंड का अलॉटमेंट हो जाएगा, उसके बाद में थर्ड राउंड तक जिन स्टूडेंट को कोई आईआईटी मिली है और उसको वो छोड़ना चाहते हैं तो वो 25 जून से लेकर 30 जून तक अपनी सीट को विड्रॉल कर सकते हैं। इसके बाद में आपको विड्रॉल का ऑप्शन नहीं मिलेगा। अगर आप सीट को छोड़ते हैं तो आपका जो सीट एक्सेप्टेंस फीस है आपने दस हज़ार या पाँच हज़ार रुपये पे किया है वो आपको रिफंड नहीं होगा। तो स्टूडेंट जैसा कि आप समझ पा रहे हैं कि जब तक स्टूडेंट को IIT JAM counselling में विड्रॉल का ऑप्शन नहीं मिलेगा तब तक सीटें खाली नहीं होगी। जब तक विड्रॉल का ऑप्शन नहीं मिलेगा तब तक सीटें खाली नहीं होगी। मतलब कि 25 जून से 30 जून के बीच में बहुत बड़ी संख्या में स्टूडेंट जो है सीट को विड्रॉल करने वाले हैं। मतलब बहुत ज़्यादा स्टूडेंट सीट को विड्रॉल करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट जो है नाइजर में उनका एडमिशन हो गया है, बहुत सारे स्टूडेंट का जो है आइजर कोलकाता में एडमिशन हो गया तो वो आईआईटी की सीट को छोड़ रहे हैं। कुछ स्टूडेंट का आइजर मोहाली में एडमिशन हो गया है और कुछ स्टूडेंट टॉप एनआईटीज में आ रहे हैं वारंगल सूरतकल। तो उस कंडीशन में बहुत सारे स्टूडेंट सीट को विड्रॉल करने वाले हैं। लेकिन वो विड्रॉल कब करेंगे? 25 से 30 जून के बीच में। और 25 से 30 जून के बाद में सीटें खाली होगी, उसके बाद में आपका आएगा फोर्थ राउंड। क्या आएगा आपका? फोर्थ राउंड आएगा। जैसे ही फोर्थ राउंड आएगा तो उसमें बहुत ज़्यादा अपग्रेडिंग देखने को आपको मिलने वाला है। मतलब कि ये क्लियर हो गया कि थर्ड राउंड में कोई बहुत ज़्यादा अपग्रेडिंग नहीं होने वाला। हाँ अपग्रेडिंग होगा, जो न्यू आईआईटीज है या कुछ मिडिल लेवल के आईआईटीज है उनमें अपग्रेडिंग होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा अपग्रेडिंग नहीं होगा जितना आप सोच रहे हैं, जितना आप एक्सपेक्ट करें। लेकिन फोर्थ राउंड में बहुत ज़्यादा अपग्रेडिंग आपको देखने को मिलेगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, फोर्थ राउंड में मतलब बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट जिनको अभी कोई आईआईटी अलॉट नहीं हुई, उनको भी न्यू आईआईटी अलॉट हो जाएगी। और कुछ स्टूडेंट को अपग्रेड करने में थोड़ा बहुत रैंक का डिफरेंस है, तीस चालीस पचास बीस, तो उनको भी जो है ऊपर वाला आईआईटीज मिल जाएगा स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स जैसे ही IIT JAM counselling के थर्ड राउंड का अलॉटमेंट होता है तो आपको अपना धैर्य नहीं खोना है, आपको संयम बनाए रखना है, फोर्थ राउंड का वेट करना है स्टूडेंट्स। फोर्थ राउंड तक आपको अच्छा अपग्रेडिंग हो जाएगा। अगर आपको सीट अलॉट नहीं हुआ तो आपके पास चांस रहेगा कि फोर्थ राउंड तक आपको सीट अलॉट हो जाएगा। और जैसे ही फोर्थ राउंड आएगा तब तक एक दो आइजर का रिजल्ट और आ जाएगा, और ज़्यादा अपग्रेडिंग होगा और अच्छा अपग्रेडिंग आपको जो है फोर्थ राउंड में देखने को मिलेगा। I hope कि स्टूडेंट्स ये इन्फॉर्मेशन आपको बेहद पसंद आई होगी। अगर आप भी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.